आज हम मौजूद है गोरे गाउं के नेस्को एक्जिबिशन सेंटर में जहां पे आज तक्रीबन इस नेस्को एक्जिबिशन सेंटर में म्यूजिक और जैसे एक्जिबिशन बड़े बड़े जो प्रोग्राम यहां पर होते थे आज जो माहुल कोवीड-19 का जिस तरीके से मुंबई में पसरता हुआ नजर आ रहा है उसी को देखते वे केंद्र सरकार के कुछ कर्मचारियों का दवरा मुंबई यह से शहर में हुआ और उस दवरे के बास से इस नेस्ट को जैसे इग्जीबिशन ग्राउंड को एक कुरोंटाइन सेंटर में बदलने की एक निर्णय लिया गया जिसको देखते हुए कि क्रोना के जो पॉजिटिव पेशन और जो कॉरंटाइन के पेशन बढ़ते हुए जा रहे हैं इसी को देखते हुए यहां पर भी आप देख सकते हैं कि तरीके से यहां की जो महरास्टा की गवर्मिंट है उसने निर्णय लिया इसको एक तैयार किये जा रहे हैं ताके जो पेशन यहां पर आए उनको किसी चीज की तकलिफ ना हो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से फैन मौजूद है चेर मौजूद है और बैड भी मौजूद है बाकाइदा बहुत ही अच्छे से यहां पर इस कॉरंटाइन सेंटर को बनाय जा रहा है और भार की तरफ अलग से डॉक्टरों के लिए एक ऑफिस जैसा ऑफिस नुमा एक सेट भी बनाया गया जहां पर डॉक्टर्स बैठेंगे और वहां पर जो भी पेशन्ट आएगा उनकी जो इंट्री होगी वो की जाएगी उसे भी हम आपको दिखाते हैं बाहर चल कि किस तरीके से वहां इंतिजाम किया जा रहा है आप लोगों ने देखा किस तरीके से जो नेसको एक्जिबिशन सेंटर को कोरंटाइन सेंटर में तब्दिल कर दिया गया है ताकि आप लोग को ये बात पता होगी कि जी सरीके से मुंबई ये शे शहर में जो कोवीड नाइंटी के फैलते वे बड़े जोरों से फैलते वे नजर आ रहा है उसी को देखते वे जो यहां की सरकारे है उन्होंने निर्णाइ लिया और इस कॉरंटाइन सेंटर को तैयार करने की अनुमती मिल गई आपको एक बात और पता होगा कि हमारी सुरक्षा करते करते हमारी जो मुंबई पोलीस के तीन जवान आज उनकी भी मित्तु हो चुकी है इसलिए आप लोगों से निवेदन किया जाता है कि आप लोग बिलावजा घर से बाहर ना लिख ले बलके आपने घरों में ही रहे ताके हमारे सुरक्षा के लगेवे जो हमारे पोलीस कर्मी है या हमारे जो डॉक्टर लगेवे है उनको किसी तरीके से तकलीफ ना हो को इसका आप लोगों को बहुत ही जादा मुंबई करों को द्यान रखना है क्यामरा पर्शन सान अवास के साथ सुरो सिद्धी की महा इंडिया न्यूज मुंबई